आज हम बात करने वाले हैं भारतीय संविधान की अनुसूचियों की, जिसे हम schedule भी कहते हैं। पिछले वीडियो में अगर आपने देखा होगा तो हमने देखा था भारतीय संविधान के स्रोत हमने कहाँ से लिए हैं, और आज हम देखने वाले हैं भारतीय संविधान की अनुसूचियाँ, schedule को। देखिए, पहली अनुसूची की अगर हम बात करेंगे उसमें लिखा है केंद्र एवं राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों का प्रशासन। ठीक है, तो सेम है जैसे हमारे भारत में कोई भी राज्य ऐड हो गया, कोई भी केंद्र शासित प्रदेश ऐड हो गया या हमने नया बनाया, तो हम सीधे जाएंगे अनुसूची एक में और परिवर्तन कर देंगे। ठीक है, किस में परिवर्तन करेंगे हम? अनुसूची एक में परिवर्तन करेंगे। अगर क्या होगा, हमारा कोई भी नया राज्य बनता है या उसको हम उसका विघटन करते हैं या हम एक नया केंद्र शासित प्रदेश बनाते हैं। जैसे भारत की अगर आप बात करेंगे वर्तमान के हमारे देश की, तो हमारे पास कितने राज्य हैं? अट्ठाईस राज्य हैं। वह केंद्र शासित प्रदेश कितने हैं? नौ। अभी आपने देखे होंगे हमारे दो केंद्र शासित प्रदेश और बने हैं, जैसे जम्मू कश्मीर और लद्दाख। ठीक है, तो अनुसूची पहले में क्या है? केंद्र एवं राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों का प्रशासन। अनुसूची दो, दो की हम बात करेंगे, इसमें है पदाधिकारियों के वेतन एवं भत्ते। पदाधिकारियों के वेतन एवं भत्ते से मतलब है जो हमारे संवैधानिक पदाधिकारी होते हैं, जैसे हमारे महामहिम राष्ट्रपति हो गए, उपराष्ट्रपति हो गए, प्रधानमंत्री या अन्य कोई भी मंत्री या पदाधिकारी, जैसे कैग हो गया, महान्यायवादी हो गए, ये जितने भी संवैधानिक पदाधिकारी होते हैं इनके वेतन और भत्ते अनुसूची दो में दिए गए हैं। वेतन की अगर आप बात करेंगे कि अभी हाल ही में हमारे जो राष्ट्रपति रहे हैं उनकी जो सैलरी है सबसे ज़्यादा है भारत में, अभी संवैधानिक पद की हम बात करेंगे तो पाँच लाख रुपए है और इसमें कोई टैक्स नहीं है। ठीक है, अब बात करते हैं अनुसूची तीन की। तो अनुसूची तीन में दिया गया है शपथ, जिसे हम कहते हैं ओथ। जितने भी आपके पदाधिकारी होंगे उनकी क्या हो जाती है, इसमें शपथ ग्रहण किया करवाया जाता है। सेम उसमें भी जि, जिनके वेतन एवं भत्ते की हमने बात की, वैसी शपथ भी अनुसूची तीन के अंतर्गत उन्हीं पदाधिकारियों को दी जाती है। जैसे हम देखेंगे राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, हाई कोर्ट के जजेस, इन सबको जो शपथ दिलाई जाती है अनुसूची तीन के अंतर्गत दिलाई जाती है। थोड़ा सा हम यहाँ पे देखेंगे, एक बार पीछे जाएंगे संविधान की अनुसूचियों में। यहाँ पे मैं थोड़ा सा भूल गई थी इसको बताना आपको। जब हमारा मूल संविधान यानी मूल संविधान हमारा जो लागू हुआ 26 जनवरी 1950 को, 26 जनवरी 1950 को, उस दिन जब हमारा संविधान लागू हुआ तो अनुसूचियों की संख्या उस दिन हमारे पास कितनी थी? आठ अनुसूचियां थी। बाद में हमारे पास यानी वर्तमान में जब संवैधानिक संशोधन होते गए तो हमारे पास कितनी अनुसूचियां रह बन गई अभी? बारह अनुसूचियां। ठीक है, तो ये थी, ये इसको हमने एक बार फिर से देखा है। देखते हैं कि अनुसूची हमारे पास पहले कितनी थी मूल संविधान में? आठ, और वर्तमान में कितनी है? बारह। ठीक है, अब बात करते हैं हम अनुसूची चार की। अनुसूची चार में है राज्यसभा में प्रतिनिधित्व। राज्यसभा में प्रतिनिधित्व से मतलब है कि राज्यसभा में सीटों का बंटवारा किस प्रकार से होगा। ठीक है, राज्यसभा की हम बात कर रहे हैं, हमारे उच्च सदन की हम बात कर रहे हैं कि इसमें प्रतिनिधित्व किस प्रकार से होगा। तो राज्यसभा में, भारत में जो राज्यसभा की बात करेंगे तो यहाँ पर जो प्रतिनिधित्व होता है राज्यसभा में जनसंख्या के आधार पर होता है। किसके आधार पर? जनसंख्या के आधार पर। यानी अगर यूपी की जनसंख्या भारत में सबसे ज़्यादा है तो वहाँ के सबसे ज़्यादा सदस्य चुनकर कहाँ जाएंगे? राज्यसभा में जाएंगे। जैसे वहाँ से कितने सदस्य जाते हैं? इकतीस सदस्य वहाँ से जाते हैं। जैसे हम बात करेंगे उत्तराखंड की, उत्तराखंड एक छोटा राज्य है, इसकी जनसंख्या यूपी के अकॉर्डिंग काफ़ी कम है, तो यहाँ से कितने सदस्य जाएंगे? तीन सदस्य चुन के जाएंगे। ठीक है, थ्री सदस्य यहाँ से, यहाँ से थ्री मेंबर क्या जाएंगे? राज्यसभा के लिए इलेक्ट होंगे। नेक्स्ट हम अगर हम गोवा की बात करें, गोवा से कितने मेंबर जाएंगे? एक मेंबर। ठीक है, तो ऐसे ही हर राज्य के अपने अपने जनसंख्या के अकॉर्डिंग राज्यसभा में प्रतिनिधित्व होगा। अब यहाँ पर हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं यूएसए की। यूएसए यानी अमेरिका की हम बात करेंगे तो अमेरिका में आपके कितने राज्य हैं? पचास राज्य हैं और हर राज्य से जाते हैं दो सदस्य। तो वहाँ पर कितने सदस्य जाएंगे? सौ सदस्य चुन के जाएंगे, सभी राज्यों से दो दो सदस्य। ठीक है, जो जो अमेरिका का उच्च सदन है उसको हम कहते हैं सीनेट। तो उस सीनेट में कितने सदस्य, कितने मेंबर चुन के जाएंगे? सौ सदस्य। यानी अगर आपने देखा होगा कि यहाँ पर क्या लागू हो रहा है, यहाँ पर हम जनसंख्या को नहीं मानक बना रहे हैं, यहाँ पर मानक है समानता का। चाहे उस राज्य की जनसंख्या कितनी भी हो, वहाँ से सदस्य चुन के जा रहे हैं केवल दो। ठीक है, तो अमेरिका में राज्यसभा में जो प्रतिनिधित्व होता है वो समानता के आधार पर होता है और भारत में जो राज्यसभा में प्रतिनिधित्व होता है वो जनसंख्या के आधार पर होता है। यहाँ पर आप विभिन्न राज्यों की देखेंगे कि किन किन राज्यों से एक सदस्य जाते हैं, किस में सबसे ज़्यादा जाते हैं, वो सारी चीज़ें आप बुक से देखेंगे। नेक्स्ट अनुसूची है अनुसूची पाँच। अनुसूची पाँच में है अनुसूचित जाति यानी एससी, अनुसूचित जनजाति यानी एसटी का प्रशासन। यानी जितने भी हमारे एससी एसटी होंगे उनका प्रशासन किस प्रकार से किया जाएगा वो हम देखेंगे अनुसूची पाँच में। उनके प्रशासन से रिलेटेड जितनी भी बातें होंगी, उनका चाहे उनके डेवलपमेंट की बात हो या उनका education की बात हो या उनका प्रशासन किस प्रकार से किया जाए, वो अनुसूची पाँच के अंतर्गत आएगा।
नेक्स्ट अनुसूची है अनुसूची छः। अनुसूची छः को हम यहीं से कोरिलेट करेंगे अनुसूची पाँच से। जो अनुसूची पाँच में मैंने बात करी थी schedule ट्राइब की, यानी अनुसूचित जनजाति की, तो अनुसूची छः भी उसी से कोरिलेट है। यानी इसमें कहा है असम, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम जनजाति schedule ट्राइब के क्षेत्रों का प्रशासन, यानी एसटी की बात हो रही है। असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम जनजाति क्षेत्रों का प्रशासन, केवल इन चार राज्यों की बात हो रही है और इसमें पांचवा राज्य कोई भी नहीं होगा, वो भी केवल एसटी क्षेत्रों का प्रशासन। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो हम इसको शॉर्टकट में भी लर्न कर सकते हैं। कैसे? जैसे असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, तो क्या बन रहा है ये ए एम टी एम। तो ए एम तो आपको पता ही है, जैसे आप टाइम में यूज़ करते हैं ए एम पी एम, तो ए एम आप ऐसे ही लर्न कर लेंगे और पी एम की जगह पे टी एम लर्न कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर मणिपुर नहीं आता है, इस राज्य में क्या है, मणि इन जो चार क्षेत्र हैं इनमें मणिपुर नहीं आता है, क्योंकि आपने देखा होगा जितने भी क्वेश्चन आते हैं उनमें ऑप्शन कंफ्यूज करने के लिए मणिपुर जरूर देते हैं, तो मणिपुर को हम टिक नहीं करेंगे, हम ये फॉर्मूला बनाएंगे ट्रिक से और इसे याद करेंगे, ठीक है। मिजोरम की अगर आप बात करेंगे तो जब हमारा संविधान लागू हुआ तो वहाँ की जो schedule ट्राइब्स थी उसको ज़रूरत थी कि वो इस अनुसूची में आए, लेकिन वर्तमान में अगर आप देखेंगे तो मिजोरम की जो schedule ट्राइब है, एसटी हैं, वो काफ़ी डेवलप हो चुकी हैं। उनके education से लेकर उनका रहन सहन, वो सारी चीज़ क्या हो चुकी है, उनकी डेवलप हो चुकी हैं। तो अगर मिजोरम चाहे तो अभी इस अनुसूची से हट भी सकता है और मतलब वो अनुरोध कर सकता है कि मुझे यहाँ से हटा दिया जाए और किस देश के किसी और क्षेत्र को हम इसमें डाल सकते हैं। ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, मिजोरम का नहीं, ठीक है। तो मिजोरम का क्या कर सकते हैं, यहाँ से हट भी सकता है, पर ये उसकी मर्जी पे डिपेंड करता है। अगर वो बता दे कि उसका एस सी एस टी क्या हो चुका है, अब वो लेवल पे आ चुका है, ठीक है। तो अनुसूची छः ये थी। अब हम बात करेंगे अनुसूची सात की, वेरी important अनुसूची सात। अनुसूची सात में देखिए, केंद्र व राज्यों के बीच शक्तियों का बंटवारा। हमारे जो संविधान निर्माता थे, जो बुद्धिजीवी थे, वो जानते थे कि अगर केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का बंटवारा नहीं किया गया तो आने वाले टाइम में क्या होगा, केंद्र और राज्य क्या होंगे, आपस में उनका विवाद चलता रहेगा। इसलिए संविधान निर्माताओं ने ये पहले ही डिफाइन कर दिया कि केंद्र और राज्यों के बीच क्या होगा, शक्तियों का बंटवारा होगा। अब देखेंगे हम कैसे शक्तियों का बंटवारा होगा, ठीक है। जो अनुसूची सात में है उसमें हमने एक लिस्ट बना दी जिसे हम कहते हैं संघ सूची। संघ सूची केंद्र सूची भी इसे कहते हैं, ठीक है। तो संघ सूची में उन्होंने कहा कि ये जो सूची होगी इस पर कानून केवल संघ बनाएगा, केंद्र बनाएगा, सेंटर बनाएगा। जो कानून होगा उस पर अधिकार केवल बनाने का अधिकार केवल किसका होगा, भारत सरकार या सेंटर का होगा, ठीक है। इसमें उन्होंने दिए 97 विषय। कितने विषय दिए जब संविधान लागू हुआ, मूल संविधान की हम बात करें सत्तानवे यानी 97 विषय उसमें दिए गए। अब वर्तमान की अगर हम बात करें तो इसमें विषय हो गए हैं 100, क्योंकि क्वेश्चन दोनों टाइप का पूछा जाता है, मूल संविधान में कितने विषय थे और वर्तमान में कितने विषय हैं, तो ये चीज़ें हमें यहीं से ध्यान देनी है। तो संघ सूची में पहले कितने विषय थे, 97, वर्तमान में कितने हो गए, 100 विषय। या इसके एक दो हम विषय देख लेते हैं, जैसे रक्षा, विदेश, जनगणना आदि बहुत बहुत सारे क्या हैं विषय इसमें हंड्रेड विषय क्या हैं संघ सूची में दिए गए हैं। संघ सूची से मतलब है, गवर्नमेंट का मतलब है कि जो पूरे भारत को कवर करते हों, यानी रक्षा की बात करेंगे तो वो पूरे देश की रक्षा की बात है, विदेश से संबंधों की बात करेंगे तो वो पूरे देश, देश की बात होगी, जनगणना की बात करते हैं तो पूरे देश की क्या होती है, जनगणना होती है। तो दूसरी सूची बनाई अनुसूची सात के अंतर्गत राज्य सूची, राज्य सूची। राज्य सूची में मूल संविधान में कितने विषय थे, 66 विषय थे, और वर्तमान में कितने हो गए हैं, 61 विषय। इसका हम एक विषय देखेंगे एग्जाम्पल सहित, जैसे है पुलिस व्यवस्था, ठीक है, पुलिस व्यवस्था जैसे राज्य सूची का विषय है, यानी किसी भी राज्य को ये अधिकार है कि वो अपने हिसाब से पुलिस व्यवस्था करे, वो केंद्र के प्रेशर में ये सब व्यवस्था नहीं करेगी, क्योंकि राज्य सूची में कहा गया है कि इस पर कानून बनाने का अधिकार स्टेट को है, राज्य को है, संघ को नहीं। तो पुलिस राज्य अपने हिसाब से व्यवस्थित करेगी कि उसको कितनी पुलिस चाहिए उसके राज्य के अकॉर्डिंग, ठीक है। नेक्स्ट सूची, अब देखो कुछ विषय ऐसे थे जिन पर दोनों को कानून बनाने की आवश्यकता पड़ी, कुछ अपने राज्य को ध्यान में देखते हुए देखते हुए और कुछ क्या है पूरे संघ को ध्यान में रखते हुए, सेंटर को ध्यान में रखते हुए। तो दोनों के बीच एक समान हमने क्या बना दी, समवर्ती सूची ले ली। कौन सी सूची, समवर्ती सूची। मैंने पिछली वीडियो में भी आपको बताया था कि जो समवर्ती सूची हमने कहाँ से ली है, वो ऑस्ट्रेलिया से ली है। तो एक सूची और आई, समवर्ती सूची। जब संविधान लागू हुआ तो उस समय इसमें विषय थे 47 और वर्तमान में विषय हैं इसमें 52। बहुत ध्यान देने वाली बात है, 52 विषय हैं, यानी जब मूल संविधान लागू हुआ तब कम थे और वर्तमान में इसकी क्या हो रही है, प्रासंगिकता बढ़ती जा रही है। तो अभी इसमें कितने विषय डाल दिए हमने, 52। एक विषय देख लेते हैं इसका, शिक्षा।
शिक्षा, ठीक है। उससे पहले हम देखते हैं समवर्ती सूची। समवर्ती सूची में क्या होता है, संघ और राज्य क्या कर सकते हैं, इस पे कानून बना सकते हैं, दोनों अपने अपने कानून अपने हिसाब से बना सकते हैं। लेकिन अगर कानून में कभी मतभेद हो गया कानून बनाते हुए, तो क्या होगा, सेंटर का कानून वहाँ पर प्रभावी होगा, यानी उसके कानून को हमें क्या करना पड़ेगा, मानना पड़ेगा, ठीक है। अब देखते हैं शिक्षा की। शिक्षा जो पहले विषय था वो किसका विषय था, राज्य सूची का विषय था। बयालीसवां संवैधानिक संशोधन हुआ जब उन्नीस सौ छिहत्तर में, तो हमने ये राज्य सूची से निकाल के कहाँ डाल दिया, समवर्ती सूची में डाल दिया शिक्षा। शिक्षा की अगर आप बात करेंगे तो आपने देखा होगा सीबीएसई से पढ़ाई होती है, ठीक है, सीबीएसई से भी पढ़ाई होती है, आपका यूपी बोर्ड है, आपका बिहार बोर्ड है, ऐसे अलग-अलग राज्यों के अपने अपने बोर्ड हैं, यानी शिक्षा पे आप अपने हिसाब से क्या कर सकते हैं, कानून बना सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ हम और क्लियर करते हुए जाएंगे। देखो एक और वर्ड आता है, अवशिष्ट शक्तियाँ। अवशिष्ट शक्तियाँ, ठीक है। देखिए जब संविधान निर्माण हो रहा था तो उस समय कुछ ऐसे बिंदु थे कि उस समय उनकी महत्ता हमें पता ही नहीं थी कि वो सब भी हो सकते हैं, लेकिन जो उस समय के विधिवेत्ता थे उनको पता था, संविधान निर्माताओं का पता था कि आने वाले पचास साल में शायद कोई ऐसा विषय उठ के आएगा, ऐसे विषय उठ के आएंगे जो अभी हमें पता नहीं है, लेकिन आने वाले पचास सालों में उनकी बहुत महत्ता होगी। जैसे उन्नीस सौ पचास की अगर आप बात करेंगे तो इंटरनेट के बारे में किसी को पता नहीं था, लेकिन वर्तमान में क्या है, इंटरनेट के बारे में सब जानते हैं, बिना उसके कोई भी काम नहीं हो सकता है आज के ज़माने में। तो हमने इंटरनेट को या इंटरनेट से रिलेटेड जो आता है साइबर कानून, ये सारी चीज़ें हमने कहाँ डाली, अवशिष्ट शक्तियों के अंतर्गत डाल दी, अवशिष्ट शक्तियों के अंतर्गत डाल दी। और कहा कि जो ये अवशिष्ट शक्तियाँ होंगी ये किसके पास होंगी, केंद्र के पास होंगी, सेंटर के पास होंगी, यानी भारत सरकार के पास होंगी, ठीक है। तो अवशिष्ट शक्तियाँ किसके पास होंगी, केंद्र के पास होंगी। आने वाले पचास साल में भी कोई एक नई चीज़ उभर कर आती है तो किस विषय में जाएगी, वो अवशिष्ट शक्तियों के अंतर्गत जाएगी और जो होगी सीधे सेंटर के पास, ठीक है। तो ये थी अनुसूची सात। अब हम बात करते हैं अनुसूची आठ की, जिसमें दिया गया है मानक भाषाएं, यानी स्टैंडर्ड लैंग्वेज क्या क्या है आपके देश में, कितनी मानक भाषाएं हैं, वो चीज़ देखी जाती हैं। अनुसूची आठ किसकी बात करेंगे हम, अनुसूची आठ की। जब संविधान लागू हुआ तो उस समय भाषाएं कितनी थी, चौदह भाषाएं थी, ठीक है। कितनी भाषाएं थी, चौदह भाषाएं। उसके बाद हमने संविधान में संशोधन करा और एक भाषा और जोड़ी, और वो संशोधन था इक्कीसवां संविधान संशोधन जो हुआ 1971 में, 1971 में, ठीक है। और ये भाषा थी सिंधी। कौन सी भाषा थी? सिंधी। फिर एक और संवैधानिक संशोधन हुआ जिसमें हमने जोड़ी तीन और भाषाएं, और वो संवैधानिक संशोधन था इकहत्तरवां संवैधानिक संशोधन 1992, ठीक है। यहाँ पर बहुत बार क्वेश्चन आया है, ग्रुप में पूछी जाती है कि कौन सी तीन भाषाएं हमने जोड़ी, ठीक है। जैसे हमने जोड़ी इसमें, अ, तीन भाषाएं हमने जोड़ी, कोंकणी, मणिपुरी और एक विदेशी भाषा, एक विदेशी भाषा। वो विदेशी भाषा कौन सी थी? नेपाली। कौन सी थी? नेपाली भाषा थी, ठीक है। एक थी कोंकणी, मणिपुरी और एक विदेशी भाषा नेपाली। यहाँ पर एक बहुत ध्यान देने वाली बात है, वर्तमान समय में अगर आप देखेंगे तो जिस अंग्रेजी के पीछे हम सब भाग रहे हैं वर्तमान में, बच्चे हों बड़े हों, जितने भी हम लोग हैं, हम अंग्रेजी के पीछे भाग रहे हैं, हम इंग्लिश के पीछे भाग रहे हैं, लेकिन आपको बता दें कि वो भी हमारे संविधान की मानक भाषा नहीं है, स्टैंडर्ड लैंग्वेज इंग्लिश नहीं है, ठीक है। तो अब हम इन तीन भाषाओं को कैसे याद करें? देखो, कोंकणी में भी क्या आ रहा है? अणा, और मणिपुरी में भी क्या आ रहा है? अणा, और एक विदेशी भाषा, ठीक है। दो तो कोंकणी और मणिपुरी हो गई और एक विदेशी भाषा, तो वो कौन सी हो गई? नेपाली विदेशी भाषा, जो जोड़ी गई उन्नीस सौ बयानबे में। एक और भाषा जोड़, फिर एक और संवैधानिक संशोधन हुआ, कौन सा? वो था बयानबे, ठीक है। कौन सा संवैधानिक संशोधन था? बयानबे, जो हुआ था 2003 में, ठीक है। इस हमारे, इस समय हमारे संविधान में कौन सी, कितनी भाषाएं जोड़ी? चार भाषाएं जोड़ी। पहली हमने जोड़ी संथाली, मैथिली, फिर बोडो और डोगरी। ये चार भाषाएं जोड़ी हमने बयानवे संवैधानिक संशोधन 2003 द्वारा। यहाँ पर भी इसको अगर आप देखेंगे कि हम कैसे इस ग्रुप को याद करें, तो संथाली में भी दो, अ, था और ल आ रहा है, और मैथिली में भी थ और ल आ रहा है, याद रखना इस चीज़ को। अगर हम देखेंगे बोडो, बोडो में भी डो आ रहा है और डोगरी में भी डो आ रहा है। ये क्या है, थोड़ी सी हम जैसे अपने मेमोरी में इसे फिट कर पाएँ। अदरवाइज़ अगर आप इनको देखें, अगर हम इनको तीन चार बार लर्न कर लेंगे तो आपको ट्रिक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन एग्ज़ाम में कभी-कभी माइंड इतना ज़्यादा काम नहीं कर पाता, तो वो सारी चीज़ें क्या होती हैं यहाँ पे काम आती हैं। एक बार फिर बताऊंगी मैं, जो ये संवैधानिक संशोधन है बयानवे है, कंफ्यूज नहीं करना बिल्कुल भी, 2003, ठीक है। और वर्तमान में जो हमारी भाषाएं हो गई हैं इतने संशोधन के बाद, वो कितनी हो चुकी हैं? 22 भाषाएं। स्टैंडर्ड लैंग्वेज कितनी हो गई है संविधान में? 22 हो गई हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे अनुसूची 9 की, जिसमें दिया गया है भूमि सुधार। अनुसूची 9 में यानी यहाँ से 9 से लेकर 12 तक हमने संवैधानिक संशोधन करे और उसके बाद 4 अनुसूचियों को जोड़ा, क्योंकि ये पहला संवैधानिक संशोधन था। कौन सा था? पहला संवैधानिक संशोधन था, इसलिए important है। जो हुआ था संविधान लागू होने के अगले वर्ष ही यानी 1951 में, और सब्जेक्ट जोड़ा भूमि सुधार। भूमि सुधार को जोड़ने का ये मकसद था कि जब स्वतंत्रता के समय भूमि जो थी वो मालिकों के हाथ में थी, बिचौलिए उस पर बहुत ज़्यादा थे और एक जमींदारी प्रथा थी, जिसके कारण क्या हो रहा था, किसानों का गलत शोषण हो रहा था, बहुत ज़्यादा शोषण हो रहा था, जिससे हमारी जो सामाजिक और आर्थिक जो स्थिति थी वो सुधर नहीं पा रही थी। तो इसलिए हम पहला संवैधानिक संशोधन लाए जो संबंधित था भूमि सुधार से, जिससे जमींदारी प्रथा का अंत हुआ, बिचौलियों का अंत हुआ और हमने भूमि को इकट्ठा करा और कृषि की प्रधानता को इंडिया में बढ़ाया, ठीक है। तो इसलिए क्या है, पहला जो संवैधानिक संशोधन है 1951 वो था भूमि सुधार से संबंधित, और किस अनुसूची में जोड़ा गया? अनुसूची 9 में। नेक्स्ट है अनुसूची 10 जो संबंधित है दल बदल से। ये जोड़ा गया बावनवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ पिचासी, 1985, ठीक है, 1985 में जोड़ा गया। यहाँ पर हम थोड़ा सा देख लेंगे, 1985 की हम बात कर रहे हैं, या इससे पहले हम जरा पीछे जाके देखते हैं। 1984 में देखेंगे तो इंदिरा गांधी की क्या हुई थी, मृत्यु हुई थी, यानी हत्या कर दी गई थी उनकी। और उसके बाद उन्नीस सौ पिचासी में प्रधानमंत्री कौन बने, राजीव गांधी बने। जब राजीव गांधी राजनीति में आए तो उस समय जो राजनीति थी उसमें क्या हो रहे थे, बहुत सारे उथल-पुथल हो रहे थे। जो नेता थे, जो सांसद थे, एमएलए थे, मंत्री थे, वो क्या कर रहे थे, अपनी पार्टियां छोड़ के कभी दूसरी पार्टी में जा रहे थे, कभी वही पार्टी छोड़ के फिर से वापस उसी पार्टी में आ जा रहे थे। तो ये जो क्रम था इनका बहुत ज़्यादा होने लग गया, जिससे क्या हुआ उन्नीस सौ सॉरी जिससे क्या हुआ कि बहुत सारा क्या हो रहा था, राजनीति में अस्थिरता आने लग गई, ठीक है। राजनीति में क्या आने लगी, अस्थिरता आने लगी। अब सोचा गया कि इस अस्थिरता को हम कैसे दूर करें, इससे तो सरकार ढंग से चल भी नहीं पा रही है, तो हम ऐसा क्या करें कि इन लोगों को जो ये दल बदल कर रहे हैं उनको क्या करें, हम चुनाव से बाहर करें, उनको हम दोबारा चुनाव न लड़ने दें, उन्हें अयोग्य घोषित किस प्रकार से किया जाए। तो इस हिसाब से बावनवां संवैधानिक संशोधन लाया गया उन्नीस सौ पिचासी में, जब हमारे प्रधानमंत्री कौन थे, राजीव गांधी थे। और हमने जोड़ी कौन सी अनुसूची, अनुसूची 10।
ठीक है, यहाँ पर क्वेश्चन बहुत टाइप से पूछा जाता है, जैसे अनुसूची 10 में कौन सा विषय है, कौन से संवैधानिक संशोधन द्वारा जोड़ा गया, और जब दल बदल जोड़ा गया तो हमारे प्रधानमंत्री कौन थे। अब बात करते हैं अनुसूची 11 की। अनुसूची 11 बहुत important है, लगभग हर दूसरे तीसरे एग्ज़ाम या हर एग्ज़ाम की अगर आप बात करेंगे तो उसमें पूछा जाता है, जो संबंधित है पंचायती राज व्यवस्था से। जो हमारा लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण है वो क्या है, पंचायती राज व्यवस्था उसका क्या है, एक स्टेप है, तो वो जो संबंधित है पंचायती राज व्यवस्था से है। पंचायती राज व्यवस्था जो जोड़ा गया वो जोड़ा गया तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ बयानवे में। ठीक है, तिहत्तरवें संवैधानिक उन्नीस सौ बयानवे में। आपने अनुच्छेद देखा होगा, आर्टिकल एक संविधान में अनुच्छेद 40, तो वो किस पे है, गांधी जी के विचारों से संबंधित है। ठीक है, तो वो अनुच्छेद 40 की अगर हम बात करेंगे तो वास्तविक धरातल पे उसको लाया गया तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ बयानवे द्वारा। जो पंचायती राज व्यवस्था का संशोधन है, जो अमेंडमेंट हुआ, उस पर काम किया गया उन्नीस सौ तिरानवे में। ठीक है, उन्नीस सौ तिरानवे में, 1993 में, और कब, 24 अप्रैल। तो इसी दिन हम क्या मनाते हैं, पंचायती राज दिवस भी मनाते हैं। ठीक है, 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से स्टार्ट हुआ। पंचायती राज व्यवस्था है जो, उसमें दिए गए हैं उनतीस विषय। उनतीस विषय ऐसे हैं जिसमें पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित सारे विषय दिए गए हैं और उस पे अधिकार किसका है, पंचायतों का। उन विषय पर वो कितने विषय हैं, 29। नेक्स्ट अनुसूची है अनुसूची 12, जिसमें है नगरपालिका या शहरी स्थानीय शासन। जैसे पंचायती राज व्यवस्था को हम स्थानीय स्वशासन कहते हैं, वैसी नगरपालिका को क्या कहा जाता है, शहरी स्थानीय शासन। जो नगरपालिका अधिनियम के माध्यम से जोड़ा गया बारहवीं अनुसूची में, वो जोड़ा गया चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ बयानवे द्वारा। दोनों संशोधन कब हुए, अनु तिहत्तर और चौहत्तरवां दोनों संशोधन हुआ उन्नीस सौ बयानवे में, दिसंबर उन्नीस सौ बयानवे में। ठीक है, तो अनुसूची 12 कब जोड़ी हमने, चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ बयानवे द्वारा, और इसमें रखे हमने 18 विषय। उन 18 विषय में था कि हम शहर को किस प्रकार से स्मार्ट शहर बनाएं, कैसे एक अच्छा शहर बनाएं, चाहे वो आपका स्वास्थ्य हो, शिक्षा हो, स्वच्छता हो या सड़क के निर्माण हो, ये सारी चीज़ें हमने नगर पालिका में डाली। और कितने विषय डाले उसमें, 18 विषय। जो नगर निगम नगर पालिकाओं का दर्जा दिया जाता है वो राज्यपाल द्वारा दिया जाता है। किसके द्वारा, राज्यपाल द्वारा। ठीक है, तो ये थी अनुसूची 12। इस प्रकार से हमारे संविधान में कितनी अनुसूचियां हो गई हैं, 12 अनुसूचियां।
चलिए एक बार क्विकली रिवीजन कर लेते हैं हम बारह अनुसूचियों का, फटाफट देखेंगे किसमें कौन सा विषय है। अनुसूची एक में हम देखेंगे केंद्र एवं राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों का प्रशासन। अनुसूची दो में है पदाधिकारियों के वेतन एवं भत्ते। अनुसूची तीन में है शपथ यानी ओथ, पदाधिकारियों की ओथ। अनुसूची चार की बात करेंगे तो उसमें है राज्यसभा में प्रतिनिधित्व या राज्यसभा में सीटों का बंटवारा, एक ही बात है, ठीक है। अनुसूची पाँच में बात करेंगे अनुसूचित जाति, schedule, schedule कास्ट, अनुसूचित जनजाति, schedule ट्राइब्स का प्रशासन। schedule ट्राइब से रिलेटेड अनुसूची छः में है, जिसमें ध्यान देने वाले चार राज्य हैं आपके, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, जनजाति क्षेत्रों का प्रशासन। अनुसूची सात है केंद्र एवं राज्यों के बीच शक्तियों का बंटवारा। नेक्स्ट है अनुसूची आठ, जिसमें है मानक भाषाएं, स्टैंडर्ड लैंग्वेज। अनुसूची नौ की बात करेंगे तो उसमें है भूमि सुधार की संशोधन द्वारा, पहले संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन द्वारा। नेक्स्ट है अनुसूची दस, जिसमें दिया गया है विषय दल बदल, बावनवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ पिचासी द्वारा। नेक्स्ट है अनुसूची ग्यारह, पंचायती राज व्यवस्था, तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ बयानवे द्वारा, ठीक है। और इस पर काम हुआ, देखो आप कंफ्यूज नहीं करेंगे, जो पंचायती राज पे काम हुआ चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से हुआ, इसी दिन पंचायती राज दिवस भी मनाया जाता है। अनुसूची बारह है नगर पालिका से रिलेटेड, शहरी स्थानीय शासन हम जिसे कहते हैं, चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ बयानवे द्वारा जोड़ा गया, दोनों एक ही साल जोड़े गए। विषय रखे हैं अट्ठारह, एक सेकेंड, हाँ इसमें विषय रखे थे उनतीस विषय बता दिए हैं मैंने आपको, उनतीस विषय। इन दोनों के समय अगर आपके प्रधानमंत्री देखेंगे तो कौन थे, नरसिम्हा राव जी थे। तो ये थे हमारी अनुसूचियां और इसको आप बार-बार देखते रहिए, पढ़ते रहिए, जल्दी आपको लर्न हो जाएंगी, बहुत ज़्यादा टफ भी नहीं है। अगर आप सिंसियरली इनको तीन चार बार पढ़ेंगे, नोट्स बनाएंगे, रिविज़न करते रहेंगे तो आपको जल्दी से याद करेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you very much.